नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किसी भी योजना के बारे में बिहार सरकार के या राज्य सरकार के किसी भी कार्यालय से किस प्रकार जानकारी प्राप्त करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए हम लोग जानेंगे किसी भी योजना के तहत प्रखंड विकास पदाधिकारी कार्यालय, बीडीओ साहब के कार्यालय से किस प्रकार सूचना मांग सकते हैं। यह प्रपत्र को आप लोग इसी तरह सादे कागज़ पर भी लिख सकते हैं, जिन्हें फॉर्म हो वो फॉर्म भी लिख लेंगे, पर भी भर सकते हैं तथा जिन्हें नहीं है वो टाइप भी करा सकते हैं। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदन प्रपत्र को आईडी संख्या, ये कार्यालय में प्रयोग हेतु होता है, इसे कार्यालय द्वारा भरा जाता है, इसे छोड़ देंगे। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी का कार्यालय, नाथनगर, भागलपुर। मैं नाथनगर प्रखंड कार्यालय भागलपुर जिले से संबंधित दिव्यांग अधिकार अधिनियम से कुछ संबंधित सूचना किस प्रकार मांगेंगे इसकी जानकारी दे रहा हूँ। विषय rti एक्ट 2005 के तहत आवेदन, आवेदक का नाम प्रवीण कुमार शर्मा, पूरा पता यहाँ लिख देंगे, इसमें अपना पूरा पता पिन कोड सहित। मांगी गई सूचना, मैं दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के तहत दिव्यांगों को प्रदान करने वाले सभी योजनाओं के बारे में जानकारी चाहता हूँ। पहला, योजना का नाम। दूसरा, योजना में लाभुकों की क्या-क्या योग्यता का मापदंड है। तीसरा, 2001 से 2022 तक किस-किस योजना के तहत कितने दिव्यांगों को लाभ पहुंचाया गया। चौथा, विभिन्न योजनाओं में बिहार सरकार द्वारा वर्ष 2001 से 2022 तक कितने राशि का खर्च किया गया है। संपूर्ण जानकारी शीघ्र चाहता हूँ। इस प्रकार आप जिस भी योजना से संबंधित जानकारी चाहते हैं यहाँ सूचना पॉइंट टू पॉइंट मांगेंगे। उसके बाद चौथा में लिखेंगे, मैं घोषित करता हूँ कि मांगी गई सूचना धारा 8 एवं 9 के अंतर्गत नहीं है, यह आपके विभाग या कार्यालय से संबंधित है। पांचवा शुल्क, मैं 10 रुपये का Indian postal order, IPO, DD या नॉन जुडिशियल स्टाम्प रसीद संख्या इतना से दे रहा हूँ। जो बीपीएल धारी हैं वो बीपीएल कार्ड लगा देंगे तो उन्हें निःशुल्क सूचना दी जाएगी। अपना हस्ताक्षर, पूरा मोबाइल नंबर, पूरा पता दे सकते हैं, स्थान और डेट दे देंगे। और नोट में यह अवश्य सभी आवेदक लिखेंगे हर एक आवेदन में। यदि मांगी गई सूचना आपके कार्यालय से संबंधित नहीं है तो धारा 6(3 के तहत संबंधित विभाग को स्थानांतरित कर 5 दिनों में सूचित करें। जय हिंद।